जहीं दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर से इस नई वीडियो में दोस्तों सर्विंग सोलजर जो रिटायर होते हैं उनके एक्सरिस मैन बनने के बाद कौन-कौन सी जोब अपोर्चुनिटीज अवेलेबल हैं सिविल में इसको लेकर मैंने एक वीडियो बनाय था जिसको आप लोगों ने काफी पसंद किया तो उसी सीरिज में ये दूसरा वीडियो है तो उस वीडियो के अंदर हमने जो जो वेकंसी देखी थी उनके अलावा जो vacancies बच गई थी जिनमें की ex-service man का कोटा होता है और ex-service man जिसमें apply कर सकते हैं तो वो सारी vacancies हम इस वीडियो में cover करेंगे और इसके अलावा जो भी vacancies बच जाएंगे उसको हम आने वाले वीडियो में cover करेंगे दोस्तों सैनिको से जोड़ी सारी खवरों को जानने के लिए subscribe का बटन दबाएं और bell icon को press करके all का बटन दबाएं ताकि सारी जानकारी आपको मिले सबसे पहले तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं एक और interesting वीडियो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं college lecturer के job की तो जिन-जिन states के अंदर ex-service man को administrative job में कोटा दिया जाता है वो कौन-कौन से state है इसके लिए आप मेरा पहले वाला वीडियो देखे तो उसी के अंदर अंतरगत जो college lecturer की job भी offer की जाती है ex-service man को इसमें ex-service man के अलग से vacancies होती है यह एक group B की post है और इसमें जो eligibility है वो आपकी post graduation होनी चीए साथ इसकी एक ओर शर्थ है कि आपका post graduation में जो general candidate है उनकी 55% and above percentage होनी चीए और जो भी reserve candidate है उनकी 50% and above percentage होनी चीए subjects इसमें लगवग सारे subjects cover रहते हैं लेकिन वो main subjects जिनमें ज्यादातर vacancies निकलती हैं वो मैंने इदर लिखे हैं तो उनमें जैसे maths, physics, political science, English, sociology, Sanskrit, home science इसके अलावा भी काफी subjects हैं जिनके अंदर की college lecturer की vacancy निकलती है दोस्तों बात करें pay scale की तो college lecturer की जो pay scale है वो pay matrix level 10 में आती है जो की 44,900 से 1,42,400 तक जाती है तो काफी अच्छी इसमें pay scale है दोस्तों बात करें benefits की तो इस job में सबसे पहला benefit तो यह यह की है एक बहुती बढ़िया job है एक अच्छे environment में आप रहते हो salary काफी अच्छी है और दूसरा कोई pressure का job नहीं है आपको जो अपना subject से वो पढ़ाना है और एक अच्छे educational environment में आपकी बाकी की life निकलती है और काफी respectable job है दोस्तों बात करें challenges की तो काफी सैनिक हैं जो की post graduation नहीं कर पाते हैं इसके दौरान किसी कारण से तो ये एक इसमें आपको post graduation होना जुरूरी है दूसरा कि आपको जो subject चूज करने है उसकी कितनी vacancy किसी statement निकलनी है ये भी आपको ध्यान रखना है ये भी आपको ध्यान में रखना है इस job को पाने के लिए तो ये सब जो challenges है इस job के लिए दोस्तों इसके बाद बात करते हैं LIC assistant की दोस्तों ये LIC assistant different है LIC agent से जो कि आप देखते हैं आप LIC के agent जो आपको LIC करवाते घुमते रहते हैं तो उनसे अलग job है ये job एक bank clerk की तरह का job है पर्मानेट जोब है LIC के लिए और काफी लोग इसमें जाना पसंद करते हैं ये group C का job है जिसके लिए जो qualification है वो graduation होनी चाहिए और इसमें जो काम है वो bank के तरह काई काम है लेकिन उसमें जो public dealing है वो bank जितनी नहीं है बैंक से कम है इसमें जो exam में जो subjects आते हैं वो है math, reasoning, english, computer, gk सेम वो subjects हैं जो कि आपके banking के exam में आते हैं salary की बात करें तो नए candidate के लिए 30,000 plus ex-service man अगर जाता है तो उसको pay protection होता है इसमें जी हाँ इसमें pay protection available है ex-service man के लिए तो उनकी salary 60 to 70,000 से शुरू होती है बात करें benefit की तो सबसे पहला benefit यही है कि ex-service man के लिए इसमें pay protection है दूसरा bank की तरह ही job है लेकिन bank से अच्छा इसलिए माना जाता है क्योंकि इसमें public dealing bank इतनी नहीं है इसके लगा peaceful job है 10 to 5 job है तो काफी अच्छा job इसको माना जाता है बात करें challenges की तो इसकी जो vacancies हैं वो काफी limited हरती है और जो भी लोग banking और SSC की त्यारी करते हैं वो सारे इसकी try करते हैं इसका जो selection है वो zone wise होता है तो आपको choose करना पड़ेगा कि किस zone में आपको select होना है इसके लाव जो competition हो काफी high है मैंने पहले बताया कि जो भी SSC candidate जो भी banking के candidate वो सभी जो भी vacancy निकलती है तो try करते हैं तो cut off काफी उपर जाती है तो ये इसके challenges है बात करें SSC CHSL की तो ये भी एक काफी बड़िया job है जो भी candidate 12th pass है उनके लिए और ये भी SSC के दुआरा conduct किया जाता है और ये group C के अंतर गताता है इसके लिए जो qualification है वो 12th pass की जोड़त है इसके अंदर जो post जिन में की selection होता है वो है LDC यानि की lower division clerk, JSA यानि की junior secretary assistant इसके अलावा postal assistant जो post office में होते हैं sorting assistant इसके अलावा data entry operator तो ये सारी post इसके अंतर गत कवर होती है qualification जैसे मैंने बताया 12th pass जो भी है वो इसमें apply कर सकते हैं subjects जो इसके exam में आते हैं वो subjects हैं English, Math, Reasoning और GK बात करें इसकी salary की तो इसकी salary 25,500 से 81,100 है जो की pay matrix level 4 में आती है बात करें job की तो जो 12th pass candidate है उनके लिए one of the best job है SSC, CHSL का सभी को try करना चाहिए और salary भी काफी ठीक है उस हिसाफ से और जो काम है वो भी normal है कोई ज़ादा अपको heavy work इसमें नहीं है challenges की बात करें तो competition काफी high रहता है क्योंकि graduate candidate भी इसमें try करते हैं 12th के साथ और एक और चीज इसमें important है कि इसमें typing speed की जोड़त होती है इसमें 35 word per minute की typing speed चीए जो कि आपको develop करनी पड़ेगी इसके लावा इसका जो process है थोड़ा लंबा है 3 tier में exam होता है तो इसके जो selection process है वो पूरा complete होने में लगवग आपका date से 2 साल का time लग जाता है तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी apply करते समय दोस्तो forest officer और range officer का job है वो भी काफी popular है इसमें भी ex-service man की vacancies होती है ये भी state level का job है और काफी states इसमें ex-service man के लिए quota provide कराते हैं दोस्तों इसके लिए जो qualification की जोड़ता है वो है graduation जो भी graduate candidate है वो इसमें apply कर सकते हैं इसका जो selection है वो 2 tier में complete होता है पहले exam होता है और उसके बाद interview होता है दोस्तों बात करें syllabus की तो इसमें 2 subjects जो compulsory होते हैं जर्नल उलेज और इंग्लिस तो ये आपको examine का देना ही होगा साथ में आपको कोई भी 2 optional subject लेने पड़ेंगे और इन में से कोई एक subject आपके graduation में होना चाहिए तो total ये 14 subjects है मैंने 14 के 14 नहीं लिखे हैं तो ये आप जाके check कर सकते हैं मैंने कुछ subjects लिखे हैं main जो है वो है agriculture, physics, chemistry, botany, computer, math, environmental, science, etc salary की बात करें तो pay level 11 में इसकी salary आती है 45,300 से 1,800 बात करें benefit की तो job काफी बढ़िया है salary काफी अच्छी है और workload भी इतना ज़्यादा नहीं है और काफी peaceful job है अगर challenges की बात करें तो subjects आपको जो graduation में आपको देखना पड़ेगा कि कौन से subjects आप से graduation की है posting और transfer उसी area में होते हैं जहांपर की forest available है इसके अलावा competition इसमें काफी high रहता है कि इसके बात करते हैं teacher की दोस्तों teacher का job भी बहुत ही बढ़िया job है काफी ex-service man पसंद करते हैं retirement के बाद teaching के job में जाना और काफी states हैं जो ex-service man को काफी अच्छा कोटा provide कराते हैं teacher के job के लिए इसमें जो qualification है वो आपकी graduation के बाद beard होना compulsory है जो subjects हैं जो आपको exam में face करने पड़ेंगे वो subject एक आपका जो beard में subject है जो compulsory इसके अलावा आपको जो other subjects हैं उनमें geography, history, journal knowledge, current affairs, education, psychology ये सब आपको exam में face करने पड़ेंगे salary की बात करें तो first grade teacher की salary 44,300 plus grade पे second grade 37,800 plus grade पे और third grade teacher की 23,700 plus grade पे दोस्तों इस salary जो मैं बता रहा हूँ सबी jobs के लिए इसमें state to state थोड़ा vary कर सकता है क्योंकि सबी जो state है उनका जो salary का जो matrix है उसमें थोड़ा change possible है benefit की बात करें तो काफी बढ़िया job है teacher का salary काफी अच्छी रहती है जैसे वो second grade, first grade में पहुशते हैं काफी अच्छी salary हो जाती है workload काफी कम है और चुटियां अगेरा काफी मिलती है और within state job है आपको अपने state में रहना कहीं बाहर नहीं जाना है challenges की बात करें तो बहुत सारे candidates B.A.D. नहीं कर पाते हैं on service अगर वो आके करते हैं तो 2-3 साल का time उसमें लग जाता है आपको choose करना पड़ेगा कि आपने कौन से subject से ब्याट करनी है ताकि उसकी vacancies उसी साफ से आप इसमें apply कर पाएं ताकि आपके ज़्यादा chances हो select होने के तो यह सबी challenges आपको teaching के job में face करने पढ़ सकते हैं दोस्तों बात करें पटवारी के job की तो यह भी काफी बढ़िया job है यह भी in state job है state के अंदर vacancies निकलती है पटवारी की जिसमें कि एक serviceman का अलग से quota उपलब्ध होता है तो आप उस quota का use करके इसमें पटवारी में select हो सकते हैं qualification की बात करें तो जो भी graduate candidate हैं वो सभी पटवारी के exam के लिए apply कर सकते हैं इसमें जो syllabus आता है exam में वो mainly इसमें general science general knowledge, current affairs, geography, history journal Hindi और English, reasoning, computer यह सब subject आते हैं पटवारी के exam में salary की बात करें तो इसकी salary 38,000 से 167,000 जो की pay level 5 में आती हैं दोस्तों job के benefit की बात करें तो in state job है आपको एक बार select होने के बाद job है क्योंकि administration से यह जुड़ा हुआ है इसके अलावा बात करें challenges की तो इसमें भी जो competition होता है काफी हाई रहता है काफी लोग पसंद करते हैं इस job में जाना इसके अलावा जो vacancies हैं वो limited होती है और इसके अलावा जो job है वो time consuming है क्योंकि state के जितने भी job है उन में time लगता है करीब selection process होने में time लगता है एक से देट साल तो यह सब challenges इसके साथ-साथ जुड़े हैं दोस्तों LDC का job भी काफी बढ़िया job है state level पे तो state level में जो जितने भी state के office है उनको run करने के लिए जो clerk होते हैं law division clerk उनकी जुर्थ पढ़ती है तो जब भी state vacancies निकालता है LDC की उसमें भी ex-servisement का quota available रहता है तो उसको भी ex-servisement use करते हैं इसके जो इसके लिए जो qualification है वो 12th pass के हो सकता है तो जो भी ex-servisement 12th pass है वो सब इसमें try कर सकते हैं syllabus की बात करें तो इसका syllabus है तो यह भी एक in state job है आपको अपने state में select होने के बाद state में रहना है काफी peaceful job है 10 to 5 job है इसके लब बात करें challenges की तो वही यह competition इसमें काफी रहता है काफी लोग इसमें try करते हैं और जो इसमें time है वो लग सकता है selection process के अंदर तो दोस्तों यह सारे job थे इसमें state to state थोड़ा vary कर सकता है लेकिन ज़्यादातर स्टेटों में इन सभी job के अंदर excellence man के लिए quota available रहता है दोस्तों इसी के साथ यह video समाफ्त करता हूँ video में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद उमीद है कि यह video आपको पसंद आया होगा अगर video आपको पसंद आया है तो like, share and subscribe का वटन दवाएं और bell icon को press करके all का वटन दवाएं ताकि सारे interesting video आपको अपने mobile handset पर मिले सबसे पहले दोस्तों video में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद आपका दिन शुब हो, जैहिन जैभाद